गुर्वारी मच्छो देखो मैंने पिछली वीडियो में आपको मोड के बारे में और मिल्डियन के बारे में बताया था आज हम मीन के बारे में डिस्कस करेंगे में एक तरह से एवरेंग निकालना होता हमें किसी भी सिरीज का और उसके जब हमारे पास सिरीज तीन होती है आपस होता है दूसरा हमारे पास हमारे निकालते वक्त हमारे पाक हमें बेस्ट को दुमनें की लिएज सीरिस का अलग होता है, क्वोरोकिकल दोनों में हमारे पाइट है and xaddo यहां भूनेट चीज एक साथ लिखी यहां पर, बेस्रीट और कंटिनूुरी को एक साथ है, तो डाये हमारे पाते हैं में में हमारे पास दो मैथड होते हैं, एक डारेट मैथड है आपका परत्यक श्रीती और दूसरा है हमारे पास शोटकट मैथड लगभूरीती, एक डारेट मैथड है आपका परत्यक श्रीती, तो जो मीन है हमारे मीन को हम X बार से डिनोट करते हैं, चाहिए तो मीन लिख सकते है यह x-par से denote करते हैं, मेन का formula होता है हमारे पास में sigma x upon n, मलद जो आपके x दियोंगे आपको जो numbers दियोंगे हमारे पास जो marks दियोंगे या कोई height के numbers दियोंगे आपको उन सब को add करना है और उनकी संख्याओं से divide करना है उनकी number of items से, जितने भी number of items होंगे हमारे पास उन से divide करना होता है मैंने यहाँ पर फोर्मल लिखके दिखाया हमारे पास x-par है mean बराबर है sigma x upon n, उसमें x-par होता है हमारे पास समद्रमाद दिये क्योंकि arithmetic mean को x-bar से ही so करते हम उसके बास sigma x है आपका, उसमें total है हमारे पास, जो x दिये हुए हमारे पास पद है आपके items है, उनका total है वो, और n है आपका number of items मतलब जितने items है हमारे पास उनको count कर लेते हैं, उन से divide कर लेते हैं तो आपका mean निकलाता है इसमें, फिर ऐसी एक दूसर तरीका होता हमारे पास उसमें assume mean के थुरू करना, assume mean से मतलब हमारे पास हम किसी भी numbers को assume कर लेते हैं और उससे फिर उसके division निकालते हैं, which learn निकालते हैं तो division निकालने के बाद हमारे पास उसका formula होता है, x bar is equal to a plus sigma dx upon n और जो dx होता हमारे पास वो होता है, x में से हमारे पास a को minus कर लेते हैं जो हम assume करते हैं संक्या को, assume आप कोई भी संक्या कर सकते हैं आप उसमें तो यह दो method हैं हमारे पास जिसमें हम सवाल करेंगे इसमें क्या होता हमारे पास जो dx हम निकालते हैं इसमें, हमेशा x से ही आपको value लेनी होती है हमारे पास जो assume करना होता है, और x में से ही फिर a को minus करते हैं उसमें तो a बराबर है हमारे पास assume mean और sigma dx आपका demissions का total होता है और n बराबर है number of items इसमें, फिर ऐसी हमारे पास discrete और continuous series के formula है हमारे पास में इसमें क्या होता हमारे पास frequency और x दोनों आयते हैं हमारे पास number of student दिये हो आपको या उनके marks दिये हो आपको तो फिर हम formula में use करते हैं हमारे पास x बराब एक पार is equal to sigma fx upon n माला f or x की multiply कर लेते हैं और फिर उनको n से divide करते हैं तो उस formula को आप हमारे पास n को आप ऐसे भी denote कर सकते हैं sigma fx upon sigma f माला क्योंकि n की equal होता है हमारे पास sigma f तो हम इसकी जगे पर इस n की जगे पर इसको भी रख सकते हैं तो मैंने इसकी जगे पर यहां पर sigma fp use कर सकते हैं हम इसमें तो ऐसे हमारे पास यह डायट मेथड का formula था हमारे पास यह आपका assume method का है shortcut method का है तो इसमें भी यह करेंगे हमारे पास a plus sigma fdx upon n fqdx की multiply कर लेंगे dx निका लेंगे और फिर इसकी multiply कर देंगे और एक तीसरा एक में नया method है हमारे पास method और जुड़ जाता हमारे पास continue series के लिए हम normally use करते हैं उसमें क्या होता हम जो अपने divisions होते हैं हमारे पास उनको छोटा कर लेते हैं short करने के लिए हम इसकी figures की multiply को छोटा करने के लिए हम step division का use कर लेते हैं हम उनको divide कर लेते हैं i जो जिस भी common factor लेते हैं उसमें और common factor से divide कर लेते हैं उसको तो फिर हमारा formula होता है a plus sigma fdx upon n into i जिससे भी आप जिसको भी common factor लेंगे हमारे पास इससे divide करेंगे उसको i की जगे use कर लेते हैं formula फिर वापस दुबारे multiply वह दी उसकी तो यह step division method के लाता आपका तो normally आप mean को किसी भी थूरू से किसी भी formula से आप calculate करें आपका answer एक ही आएगा उसमें हमेशा आप चाहे तो shortcut method से करें चाहे direct method से करें चाहे step division से करें आपका जो answer है mean का वह हमेशा एक जैसा आएगा विल्कुल उसमें तो बच्चों देखो एक question करके देखते हैं हमारे पास इंड्वल सीरिस का यह question है आपका the following are the monthly salaries in rupees of 12 families calculate the arithmetic mean तो देखो हमारे पास 12 वेक्तियों के हमारे पास salaries दे रखी है हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा और बारा और फिर यह total दे रखा है इसने खुदी अपने आप calculate करके तो हमें भी यह करना है अगर total ना दिया होता हमारे पास तो हम इसके पहरे calculate करते है, total करते है इसका, total करने के पाफ फिर value रखते हमारे पास तो हमें, okay, mean निकालना है, तो mean बराबर हो जाएगा इसमें, उसका formula होता है sigma x upon n, तो sigma x है इसके अंदर हमारे पास sigma x है आपका, total है हमारे पास x का, यह x है आपके, तो इनको total किया हमने तो यह आए, one nine, eight two और n is equal to हो जाएगा आपका, यह भी हमने total कर रखा हमारे पास इनको count कर रखा, one, two, three, four, five, तो 12 figures हैं आपकी यह, तो n बर is equal to हो जाएगा 12, तो आप इस formula में value रख देंगे उसकी, one nine, eight two, divide by 12, तो बार से divide करेंगे इसको, तो वो निकल के आएगा आपका, इसको divide कर देंगे 12 से, तो, यह आ रहा है हमारे पाद 165.16 या इसको आप लिख सकते हैं 165.17 क्योंकि 6 है इसमें तो इसकी जगह पर आप उसको 7 कर सकते हैं 6 को ठीक है तो यह आंसर है आपका हमारे पाद इंडोल सिरीज का लेकिन अगर इसी सवाल को हम आपको डेविशन निकालना पड़ेगा आंसर उसका भी यह आएगा विल्कु सेम तो उसको दुबारा करके देखते हैं एक बार आपको इसको इसी कोशन को दुबारा करते हैं हमारे पास एस्जूम मेथट से या फिर शोटकट मेथट से तो यह सीरियल नंबर से हैं आपके य सिरिस के अंदर से कर सकते हैं एक से तो कोई भी फिकर आप एस्जूम के रूप में ले सकते हैं तो मैं आपको पहले एस्जूम की फिकर लेकर दिखाता हूं कोई भी तो सपोस करो हम इसमें 200 ही ले लेते हैं कोई से A is equal to हो जाएगा आपका 200 ठीक है अब क्या करना है आपको X में से माइनस करना A को तो इसमें से X से माइनस करेंगे A को तो यह 280 है 280 यह है 200 आपका 280 में से 200 का माइनस करेंगे तो यह आएगा आपका 80 हमें माइनस इसमें से X में से करना A को तो X में से 280 में से 200 गटाएंगे तो 80 आएगा और वो भी किसका प्लस का तो आप चाहो तो प्लस माइनस यूज कर सकते इसमें ठीक है उसके बाद 180 है हमारे पास उसमें से 200 गटाएंगे आप इसमें तो आप माइनस का आएगा क्योंकि इस फीगर छोटी है आपकी ए बड़ा है आपका तो यह आएंगे माइनस के 20 फिर 96 में से माइनस करेंगे हमारे पास तो वो निकल के आएंगे आपके 104 ठीक है फिर 98 में से करेंगे तो आएगे आपके माइनस में 102 फिर उसके बाद हमारे पास 104 में से करेंगे 200 को तो वो आएंगे माइनस के 96 96 फिर 75 करेंगे तो आएंगे माइनस के 125 फिर 80 मेंस करेंगे तो आएंगे माइनस के 120 फिर 94 मेंसे करेंगे तो आएंगे माइनस के 106 फिर उसके बाद 100 मेंसे करेंगे तो आएंगे माइनस के 100 फिर उसके बाद 75 मेंसे करेंगे तो आएंगे 125 फिर 600 में से माइनस करेंगे तो आएंगे 400 और फिर 200 में से माइनस करेंगे तो आएंगे प्लस के या 0 तो आप किसी को भी एजियूम करें हमारा आंसर सेम ही आएगा इसमें ठीक है तो कोई भी आंसर आप एजियूम करें इसमें अब क्या करेंगे हमारे पास इसका टोटल कर लेंगे सिग्मा डी एक्स इसकाल टो अब क्या करेंगे माइनस माइनस को अलग जोड़ना है आपको और प्लस को अलग जोड़ना है तो प्लस के हमारे हो जाएंगे 80 और माइनस के हो जाएंगे आपके माइनस वालों को काउंट कर लेंगे इसमें तो वो जाएगा हमारे पास प्लस की फीगर हो जाएंगे आपके 480 और माइनस की फीगर हो कैल्कुलेट कर लेते हैं इसको तो यह हो जाएगा आपका 6, 6, 12, 5, 17 और 6, 23, और 5, 28 4, 13, और 15, 17, और 19 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यह निकल क्या रहा है आपका 8, 9, 8 ठीक है तो प्लस की फीगर है आपकी 480 और माइनस की फीगर है आपकी 8, 9, 8 इसको लेस कर लेंगे इसमें से तो आपके माइनस की फीगर आएंगे यहाँ पर फाइनल जो आंसर आएगा माइनस का 4, 1, 8 तो हमने इनको आप थे माइनस कर लिया पर टोटल के हमने इसका माइनस को अलग एड़ किया प्लस को अलग एड़ किया आप चाहो तो कोई छोटी फीगर ले सकते हैं कोई भी अगर सबसे छोटी फीगर हम इसमें लेते हैं हमारे पास इसमें से सब्सक्रों यहाँ 75 फीगर है तो आपकी सारी फीगर प्लस में आती फिर आपको माइनस में नहीं करना पड़ता कुछ भी क्योंकि सारी चीजे माइनस हो जाती है आपकी इसमें सारी चीजे प्लस में आती वह सवाल थोड़ा आसान हो जाता हमारे पास प्लस को जोड़ना क्योंकि अब इसमें प्लस भी जोड़े हमने माइनस भी किये तोटल किया और उनको माइनेश करके फिर आंसर निकाला 아니라 मैंगे ही आंसर आ रहा है क्याकिए माइनेश की फीगर आई है निकल की तो आपको माइनेश की कैल्क किलेशन नी दिख्कज ससके सिस बच्छे को पलस माइनेश चांडविश कम होती है तो यहां पर गल्टी कर सकता है x bar is equal to a plus sigma dx upon n तो a था आपका हमारे पाद 200 हमने a 200 लिया था तो a को यहां से लिया हमारे पाद 200 हमने और sigma dx किते निकल के आये थे हमारे पास टोटल करके minus 418 अपोन n कितने थे आपके n थे आपके इसमें 12 एन यह है आपके जो हमने count कर रखे इनको count कर ले तो आप या फिर इनको count कर ले बात यह की है तो यह count किये हमारे पास इसको count कर लेंगे यह counting कर रखे हमने इस इसको खुदी पहले सी यह तो इसको count कर लेंगे यह 12 हो जाएंगे आपके आप इसको divide कर देंगे तो यह जाएगा हमारे आप क्योंकि प्लस माइनस माइनस है तो माइनस साइन जाएगा हमारे पास फिर इसको सोल करेंगे तो यह जाएगा आपका यह आ रहा है 34.83 इसको माइनस कर देंगे तो हो जाएगा 17 और यह जाएगा आपका 5 फिर 9 में से 3 6 तो आएगा 165.17 तो यह आंसर है आपका जो पहला आंसर था और यह आंसर दोनों मैच करते हैं अभी भी यह जाएगे चाहिए आपको जो करें इसको ठीक है तो यह था हमारे पास shortcut method गैलो आप इसको है तो long यह करने में आपको long दिखाई देता है लेकिन नाम इसका shortcut रखा गया हमारे पाए assume method से है यह वो simple method था हमारे पास एक्जाम में अगर आपको ना कहा जाए हमारे पाए तो आप किसी method से करते हैं इसको ठीक है तो आभी और question करके देखते है practice के लिए तो देखो बच्चे दूसरा यह question है आपका यह discrete का सवाल है हमारे पास size दिया हुआ है आपको frequency दिवी इसकी size में हमाँ को आपको यह figure दे 20, 19, 18, 17, 11 तक ऐसे लिखा हुआ है और इसका frequency दिये 1, 2, 4, 8, 11 ऐसे करके तो इनको यह x है आपका और यह f है तो x को हम यहाँ पर copy कर लेंगे फिर उसके बाद frequency 1, 2, 4, 8, 11, 10, 7, 4, 2, 1 फिर आपको क्या करना होता है इसमें f और x के multiply करने होती है f into x तो यह बन जाएगा fx बने इसकी आपसे multiply कर देंगे तो यह जाएगा 20 बन जाए 20, 19 की 2 से करेंगे तो 38, 18 को 4 से करेंगे तो आजाएगा 72, 17 को 8 से करेंगे तो आएगा 136 फिर 11 की 16 की 11 से करेंगे तो आजाएगा 16 मज़े 16 और 176, 150, 14 से मज़े 98, 52, 24 और 11 फिर इसका टोटल कर लेंगे यह जाएगा आपका sigma fx और f का टोटल करेंगे तो यह n कलाक्विट होते हैं इसको इसको आप sigma f भी लिख सकते हैं और n भी लिख सकते हैं इसको तो यह जाएगा आपका इसका टोटल करेंगे इनको तीन, चार साथ, पंदरा, दस पच्चीश हबिस, दस च्छतिस, और चालिस सा सेतालिस, और तीन, पचास, ये हैं आपके फिप्टी, और इसको करेंगे हमारे पास ऐसा साथ, तीन, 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 पच, तीन, तीन, आठ, और सथ, पंदरा, तीन, अटारा, पच्चीश ए तीन, चालिस, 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 और एक सटालिस, फोटिस, ये है सेवन, वाहल त्रिप्टल सेवन तो यह जाएगा आपका mean calculate करेंगे इसका sigma fx upon n तो यह जाएगा 777 divide by 50 तो 50 से divide कर देंगे इसको तो यह जाएगा आपका 50 बन्जा 50 और फिर बचेंगे आपके 27 तो यह जाएगा आपका 5 फिर जाएगा 250 फिर उसके बाद 5 250 और फिर जाएगा आपका 4 यह आएगा 15.54 यह आपका answer है इसमें तो यह निकल का है हमारे पास direct method से simple method से हमारे पास जिसमें हमने x दिया था f दिया था हमने उसकी multiply की और multiply करके बाद fx का total किया और f का total किया f का total n के लाता आपका और fx का total sigma fx के लाता है और फिर उसको divide कर दिया तो उसका answer निकल का है 15.54 अब देखो उसके बाद हमारे पास इसी सवाल को हम दुबारे दूसरे method से करके देते हैं shortcut से फिर दुबारे इसको उतारते हैं question को एक ही सवाल को मैं दो-दो method से करके दिखा रहा हूँ आपको एक ही सवाल को कि यह आपका सिग्मा एफ हो जाएगा या कहलो एन हो जाएगा आपका यह जाएगा 50 अब आपको डेशन लेना हमारे पास तो मैंने ए एजिम किया है 15 इसमें आप कुछ भी एजिम कर चाते हैं आपकी मर्जी आपका आप चाहँ तो छोटी फिकर 11 ले लेंगे प्लस में आजाएगी सारी फिकर मैंने बीच की संख्याश ले लिए आपको प्लस माइनस करने में थोड़ा सा हमारे पास दिखाना है मुझे कि plus की figure अलग जोड़ी आती है minus के अलग जोड़ी आती है आप सबसे छोटी संख्या लेंगे तो आपके लिए आसानी रहेगे आपके सारी figures plus में आएंगे फिर मैंने आपको समझाने के लिए typical सी figure लिये होई तो यहाँ पर minus करेंगे हमारे पाँ 20 में से 15 less करेंगे हमारे पाँ तो आएगा minus के 5 plus के 5 और 19 में से करेंगे 15 तो आएगा plus के 4 18 में से करेंगे plus के 3 17 में से 15 को less करेंगे तो आएगा plus के 2 फिर 16 में से plus के 1 15 में 0 फिर उसके बाद minus का 1 फिर minus का 2 उसके बाद minus का 3 और उसके बाब माइनस का 4 तो इस तरह से आपकी figure निकल के आएंगे आपकी dx निकल के आएगा फिर आप इसका f से multiply कर देंगे dx है आपका ये f है इसकी multiply कर देंगे आपस में तो ये जाएगा आपका plus 5 plus 8 plus 12 plus 16 plus 11 0 minus 7 minus 8 minus 6 और minus 4 अब आपको इसको जोड़ना है f dx निकालना minus minus को अलग जोड़ देंगे तो ये जाएगा आपका 25 minus के इनको plus को अलग जोड़ देंगे ये जाएगा plus के 52 तो आप plus के 52 में से minus करेंगे 25 तो कितना हो जाएगा आपका ये निकल के आएगा आपका plus के 27 अब फिर इस formula में रख देंगे value को अब हमारा formula होगा इसमे x बार बराबर है a plus sigma fdx upon n तो ये जाएगा a था आपका 15 plus fdx था आपका plus के 27 n थे आपके 50 और ये जाएगा 15 plus इसको डिवाइड कर लेंगे तो ये जाएगा आपका 0.15 554 तो ये जाएगा 15.54 तो ये answer आपका तो देखो दोनों बच्चों दोनों में same figure आईए आपकी वहला answer में थोड़ा सा भी difference नहीं होता है हमारे पास में आपको same answer आएगा आप चाहे किसी method से करें इसलिए exam में जो आपको सरल लगे जो आपको आसान लगे जो simple लगे उससे आप सवाल को solve कर सकते हैं एक सवाल और करके देखते हैं continuous series का ही स्रीट का सवाल था एक कोशन और करके देखते हैं हमारे पास continuous series का तो देखो एक next question है आपका इसमें class इंटरल दे रखी आपको 0 से 5, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20, 20 से 25 और फिर उसके नमबर उससे 20 दे रखे हैं आपके जिरो से 5, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20 और 20 से 25 फिर frequency दे आपके 10, 12, 20, 15 और 5 फिर आपको क्या करना होता देखो हमारे पास अब तक हमारे पास दोनों frequency दिए हो दिए दे एक्स और एफ हम उसकी बंड़ी बलाई गरके निकाल लेते दे उसको अब आपको क्या करना है इसके अंदर आपको इसमें एक तो इस जो का marks दिये हुए class दे रुखी है अपकी class दिए जिरो से 5 में है तो हमें चाहिए एक constant x आपका तो हम क्या करेंगे mid value निकालेंगे इसकी इसको x को mid value भी कहते हैं आप तो mid value निकालेंगे mid value का formula होता है मैंने यहाँ पे पहले आपको बताया भी था तो mid value is equal to होता है आपका L1 प्लस L2 upon 2 मतलब यह L1 है आपका lower limit और यह high limit तो L1 L2 को जूड के आप निकाल लेंगे तो अगर पहले को निकालेंगे 0 plus 5 divide by 2 तो वो निकल के आएगा 2.5 तो हम यहाँ पे रखेंगे 2.5 फिर इसको divide करेंगे तो यह आएगा 7.5 फिर इन दोनों को plus करेंगे 2 से divide करेंगे 10 plus 15 divide by 2 तो यह जाएगा आपका 12.5 फिर इन दोनों को करेंगे तो यह जाएगा आपका 17.5 और फिर इसको करेंगे तो यह आएगा 22.5 फिर आप को क्या करना है हमारे पास अब आपके पाँ x और f दोनों आगे तो आप फिर आप fx करेंगे हमारे पाँ f into x f और x की multiply कर देंगे इसकी multiply करेंगे हमारे पास तो वो calculate हो के आएगा 25 90 यह जाएगा आपका 250 और 17.5 की 50 में multiply करेंगे हम तो वो निकल के आएगा 262.5 और फिर 22 की 5 में करेंगे तो वो निकल के आएगा 12.5 तो यह total हो जाएगा आपका यह हो जाएगा आपका N is equal to 20, 40, 50, 60 यह हो जाएगा 62 और इसको total कर लेंगे यह हो जाएगा आपका sigma fx is equal to इनको चोड़ लेंगे 0 point यह हो जाएगा आपका 0 2, 4, 6 और 1, 7 यह हो जाएगा आपका 7, 40 तो यह आगे आपका sigma fx हो जाएगा 7, 40 आपका और N हो जाएगे आपके 62 तो यह जाएगा x बराबर है sigma fx upon N तो यह जाएगा 7, 40 divide by 62 अब इसको divide कर देंगे तो यह निकल के आएगा आपका यह लगभग आरा है आपका 11.94 ठीक है तो यह हो गया हमारे पास divide करने के बाद आपका answer आया 11.94 इसी question को आप दुबारे करके देखते है हमारे पास यह था हमारे पास यह हमने किया था direct method से अब करते हैं इसको shortcut method से फी दुबारे ऐसी लिखेंगे इसको प्रावब फिर आप इसका डी एक्स निकालेंगे वो जाएगा आपका और यह हो जाएगा आपका यही शुम करेंगे इसमें आप किसी को भी शुम करते हैं लेकिन हमेशा एक्स से करना होता आपको यह एक्स वाली फिल्टी को एजीओं करेंगे तो आपके उछोटे लेके लेखते हैं हमारे पास तो हमने लिया एक इसकल टू पउईंट फाइव तो अब इसमें से माइनस करेंगे तो आएगा 0 इसमें माइनस करेंगे हमारे पास तो आएगा आपका 5 उसके बाद इसमें माइनस करेंगे तो आएगा 10 यह जाएगा 15 और यह जाएगा 20 फिर इसकी multiply करने हैं आपको F में तो F से multiply कर देंगे इसकी तो एक नया column बन जाएगा आपका FDX तो इसकी multiply करने हैं यह F है आपका यह DX है यह जाएगा 0 यह जाएगा 60 यह जाएगा आपका 200 यह जाएगा आपका 2 to 5 और यह जाएगा आपका 100 तो यह जाएगा sigma FDX इसको add कर लेंगे यह जाएगा आपका 5 8 और 5 और यह N हो जाएगा आपके हमारे पास 65 तो आप फिर दुबार ऐसी करेंगे इसमें यहाँ पे रखेंगे X is called to A plus sigma FDX upon N तो A था हमारा इसमें 2.5 plus FDX था आपका 585 और N थे आपके 62 तो इस आएगा 2.5 plus इसको divide कर देंगे तो divide करने के बाद फिगर निकल के आएगे आपकी 62 से divide करेंगे 585 को 62 से दिए जबुआ तो आपका 1 जबुआब प्याँ 62 से दो हमारा थी जबुआब एदूआब प्याँ 62 से खी खीए तो यह निकल क्या रहा है आपका 9.43 अब इसको एड कर देंगे इसमें तो यह जाएगा आपका अब आप चाहो तो आगे भी कर सकते हैं इसको आगे करेंगे तो यह जाएगा आपका तो यह जाएगा आपका इसको एड कर देंगे 11.93 उसके बाद भी फिगर आएगी तो आप इसको चाहो तो 94 कर सकते हो यहाँ पर क्योंकि लगबग में जा रहा है हमारे पास तो 11.94 इसका आंसर होगा तो यह था हमारे पास डिस्क्रीट सीरीज का सवाल कंटिनी सीरीज का सवाल शोटकरत मेठर था हमारे पास और देखे बच्चों मैंने आपको तीनो फॉर्मेट पे सवाल करा दिया आपके वए इसमें less than रहे गया हमारे पास less than more than में क्या होता हमारे पास आपको CF दियी होती के मिलिटी फ्रिक्वेंसी दी होती है पहले से एफ पे करवड करते हैं उसके बाद फिर आपको सवाल ऐसे ही करने सारे हैं तो आप इसको प्रैक्टिस के रूपे यूज करें लाइक करें शेयर करें और कोई भी नोटिफेयर दे लेने के रिए आप उसको बैल आइकोन दबा हमारा जिस्ते आपके नोटिफेयर मिलते रहें धन्यवाद